नमस्कार दोस्तों, आज मैं शेयर करने वाली हूँ हेल्दी वेज कटलेट। बाहर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट और खाने में बेहद स्वादिष्ट। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल डाल के गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया है। अब मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच जीरा और इसके साथ ही डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच साबुत धनिया, जो हाथों से क्रश करके डालना है। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, तो ज़रूर डालें। अब मैं डाल रही हूँ चुटकी भर हींग। हींग टोटली ऑप्शनल है, अगर आप पसंद करते हो तो डालिए, अदरवाइज आप स्किप कर सकते हैं। और ये डाल रही हूँ मैं एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक। अदरक को हमने स्पैचुला से थोड़ा चला लिया है। और ये मैं डाल रही हूँ आधा कटोरी मटर। मटर को हम कुछ सेकंड चला लेंगे, जिससे इसके साथ अदरक भी अच्छे से भुन जाए। अब हम डाल रहे हैं आधा कटोरी बारीक कटी हुई गाजर। साथ ही हम डाल रहे हैं आधा कटोरी ग्रेट की हुई फूल गोभी। आप इसमें अपने पसंद की जो भी सब्ज़ी आप पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं। इसके साथ ही हम डाल रहे हैं दो चम्मच स्वीट कॉर्न। इनको अब कुछ सेकंड मिक्स कर लेंगे, अच्छे से चला लेंगे। गैस का फ्लेम अभी लो रखना है। अब हम डाल रहे हैं एक कटी हुई हरी मिर्ची। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो आप हरी मिर्ची की संख्या बढ़ा सकते हैं। तो मैंने यहाँ एक डाली है। अब इसे थोड़ा सौटे कर लेंगे। कुछ लोगों को मटर इस तरह साबुत पसंद नहीं है, तो वो जब सब्जियाँ हल्की सी सॉफ्ट हो जाएं तो पटेटो मैशर से इस तरह मैश कर सकते हैं। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप कितना बारीक मैश करेंगे। मैं इतना ही मैश करूँगी क्योंकि मुझे सब्जियों को क्रंची रखना पसंद है। अगर आपके पास पटेटो मैशर नहीं है तो आप इस तरह गिलास लेके मैश कर सकते हैं। तो मैंने हल्का ही मैश किया है और इसे अब थोड़ी देर कुछ सेकंड चलाने के बाद अब इसमें हम डाल रहे हैं चार उबले हुए आलू। इनको हमने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया था। आप अपने हाथ से भी इसे मैश कर सकते हैं चाहो तो, लेकिन ग्रेटर से ये बहुत ही अच्छे से मैश होते हैं, तो आप ग्रेटर से करें और इसे अच्छे से इन सब्जियों में मिक्स कर लें। सब्जियां और आलू अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम मसाले ऐड करेंगे। तो ये मैंने लिया है नमक स्वाद अनुसार, तो थोड़ा सा नमक मैं और ऐड कर दूंगी। और ये डाल रही हूँ मैं आधा चम्मच चिली पाउडर।
और साथ ही मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच garam masala. अब इन मसालों को अच्छे से मिला देना है, जिससे सारे मसाले अच्छे से भुन जाएं। तो ये मसाले हमने मिक्स कर लिए हैं और अब मैं डाल रही हूँ हरा धनिया, जितना आपको पसंद हो उतना डालिए। अब हरा धनिया डालने के बाद इसे अच्छे से मिला देना है। जब ये मिल जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे चावल का आटा। तो मैंने यहाँ एक कप आटा लिया है चावल का। एक कप आटे में से भी मैंने थोड़ा सा आटा बचा लिया है। अगर हमें डालने की ज़रूरत होगी तो हम डालेंगे। जितना चावल का आटा हमने इस कढ़ाई में डाला था उसको हमने अच्छे से मिला लिया है और जो आटा हमने बचा के रखा था उसकी हमें ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो गैस का फ्लेम हम बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख देते हैं। हमने यहाँ एक बड़ी बोल ली है और इसमें डाल रहे हैं एक कटोरी मैदा। इस मैदे की हम स्लरी बनाएंगे, यानी कि मैदे का घोल, और थोड़ा सा डाल रहे हैं हम नमक। और अब डालेंगे हम पानी। तो थोड़ा थोड़ा पानी करके हम इसकी कंसिस्टेंसी देखेंगे और तब हम डालेंगे। तो थोड़ा पानी हमें और डालना है और इसे अच्छे से हिलाते हुए एक स्लरी बना लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं, इस तरह आपको एक घोल तैयार कर लेना है मैदे का। तो ये घोल तैयार है, इसको हम साइड में रख देते हैं। आमतौर पे हम कोटिंग करने के लिए bread crumbs ही लेते हैं, लेकिन मैंने एक ब्रेड लिया है और इसके साथ में ले रही हूँ ये flacks. इन flacks को हम पीस के इसमें मिला देंगे। तो flacks को हमने पीस लिया है और bread crumbs में मिला के हाथों से अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप इसकी जगह चाहो तो सूजी भी ले सकते हो, सूजी से भी बहुत अच्छी कोटिंग होती है। अब इसे हम साइड में रख देंगे। अब इस मिक्सचर को अच्छे से हाथों से मैश कर लेना है। चाहो तो आप डो की तरह भी लगा सकते हैं। मैंने पहले ही इसे हाथों से अच्छे से मैश कर लिया था। अब हाथों पे थोड़ा सा oil लेना है और थोड़ा सा मिक्सचर का पार्ट लेके एक शेप में, स्ट्रिप शेप में हम बनाएंगे। आप कोई सी शेप दे सकते हो जो आपको पसंद हो। तो मैं इस तरह की शेप में कटलेट बना रही हूँ। आप देख सकते हैं इस तरह से सारी कटलेट आपको बना के तैयार कर लेनी है। ये देखिए, ये कटलेट बन के तैयार है। इसको हम एक थाली में रख देंगे। इसी तरह सारी कटलेट बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए, दूसरी कटलेट भी हमने इसी तरह बना के तैयार कर ली है और सारी कटलेट हमने बना के एक थाली में रख ली है। आप चाहो तो इन्हें फ्रीजर में रख सकते हैं इसी तरह और एक हफ्ते तक आप इनका लुत्फ़ उठा सकते हैं। जब भी आपका खाने का मन करे आप फ्राई करो और खाओ।
अब हमें जितनी फ्राई करनी है उतनी कटलेट तैयार कर लेते हैं और बाकी की हम रख देंगे फ्रीज़र में। तो पहले आपको कटलेट लेनी है, मैदे के घोल में डालनी है और फिर bread crumbs में डाल के इस तरह कोटिंग कर लेना है। तो इसी तरह हम कटलेट बना के तैयार कर लेंगे। तो ये हम एक प्लेट में रख लेंगे। इसी तरह हमने उनमें से 10 कटलेट फ्राई करने के लिए तैयार कर लिए हैं और अब हम चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके जितनी कटलेट एक बार में फ्राई हो सकेंगी उतनी कटलेट इस कढ़ाई में डाल देंगे। ऑयल आपको अच्छे से गर्म कर लेना है। कटलेट फ्राई करते टाइम आपको गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखना है। तो इस तरह से स्पैचुला से आप घुमाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं दो तीन मिनट में इनका कलर ब्राउन हो चुका है। और ये देखिए अब ये अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। तो इनको हम अब निकाल लेते हैं। ये लीजिए गर्मा गर्म कटलेट बनकर तैयार है। ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं है, आप देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी है। तो इसकी आवाज़ से आपको पता ही चल गया होगा ये कितनी क्रिस्पी है। अंदर से सॉफ्ट, बाहर से क्रिस्पी और बहुत ही स्वादिष्ट। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। मैं भी इसको एक बार टेस्ट कर लेती हूँ ये कैसी बनी है। तो ये बहुत ही यमी बनी है, एक बार ट्राई करना तो बनता है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राम राम।